हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ दीपाश्री और आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ आंवले का अचार। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और ये बहुत ही लाभदायक होती है। इसे बनाने में बहुत ही आसान है। ये झटपट आप इसे बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ हमने एक किलो आंवला लिया है। आंवला हम साफ़ लेंगे और इसमें दाग धब्बे वाले नहीं होनी चाहिए। इसे हम धो लेते हैं। धो लेने के बाद इसे हम थोड़ी देर पानी में ही रहने देंगे, लगभग आधे घंटे तक। और इसे हम रगड़ कर धो लेते हैं। अब एक प्लेट में इसे हम छान लेते हैं। तो यहाँ हमने सभी आंवले को छान लिया है और ये कुछ इस तरह की जो दाग वाली होगी इसे हम साइड में रख लेते हैं। इसे आप चटनी वगैरह बना सकते हैं और जो भी साफ़ आंवले होंगे उसे ही हम लेंगे। और ये थोड़ी सी पत्तियों के दाग है, इससे कोई दिक्कत नहीं है, इसे आप ले सकते हैं। और यहाँ हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दिया है। अब इसमें हम लगभग डेढ़ सौ ग्राम तेल डालेंगे। तेल को हम अच्छी तरह से गर्म होने देते हैं। और तेल जब गर्म हो जाएगी तो सारे आंवले को हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ हमने सभी आंवले को डाल दिया। लाते हुए भूनते रहेंगे। गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे और इसे हम लगभग पाँच मिनट तक भून लेते हैं। अब इसमें हम सूखे मसाले डाल देंगे। तो दो चम्मच हमने यहाँ हल्दी पाउडर डाला है और तीन चम्मच हम मिर्चा पाउडर डालेंगे और चार चम्मच लगभग हमने नमक डाला है। अचार में तीखा और नमकीन थोड़ा ज़्यादा ही रहती है, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरह से हम सभी मसाले को हम मिला लेते हैं। अब इसे हम लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे सारे मसाले इसमें अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है।
तो अब हम इसे तब तक पकाएँगे जब तक कि आंवले हमारे अच्छी तरह से पक न जाए और ये खाने लायक तैयार हो जाए, तब तक इसे हम पकाते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, हमें भूनते हुए लगभग दस मिनट हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं कि अचार का कलर चेंज हो चुका है और मसाले भी हमारे अच्छी तरह से भून चुकी है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को हमारी यह रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी जो भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक ज़रूर पहुंच सके। अब हम आंवले को हाथों से चेक करके देख लेते हैं। तो हम हाथों से इस तरह से लेकर के इसे दबा कर देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि आंवले अच्छी तरह से पक चुकी है। तो फ्रेंड्स, हमारा अचार बनके तैयार हो चुका है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम दो से तीन घंटे के लिए धूप में सुखा देंगे, जिसे आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे हमने धूप में सुखा दिया है और अब इसे हम एक जार में डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं हम अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, थैंक you.